बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with sehar। आज की video class 7th के लिए है, Chapter 10 है, exercise 10d है एंड क्वेश्चन इसका फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। अब हमने इसमें मेथड कौन सा यूज़ करना है, use the elimination method to solve the following simultaneous linear equation. जो भी इसमें, अ, इक्वेशन दी हुई हैं लीनियर फॉर्म में, उसको हमने elimination मेथड से करना है, ठीक है। अब elimination मेथड क्या है कि दो वेरिएबल आपको नज़र आ रहे हैं दोनों दोनों इक्वेशन में, ठीक है। तो अब लीनियर इक्वेशन कौन सी होती है वो मैं आपको बता देती हूँ कि जिनकी पावर वन वन हो, ठीक है। जैसे x की पावर भी 1 है, y की पावर भी 1 है और कुछ कांस्टेंट और कुछ कोफिशिएंट है। Elimination का मतलब है कि आप किसी एक वेरिएबल को एलिमिनेट करें और दूसरे की वैल्यू फाइंड कर लें, फिर जब दूसरे की वैल्यू आएगी तो आप फर्स्ट वाले में पुट करके फिर से जो फर्स्ट हमारे पास एलिमिनेट जो हमने किया होगा उसकी आप वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पे देखना है कि आसानी देखनी है कि क्या चीज़ जो है वो हम एग्जैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं फर्स्ट ऑफ ऑल लिखूंगी दोनों इक्वेशंस को और दोनों को मैं यहाँ पे नेम दूंगी। फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास ये बन रही है two x plus five y is equal twenty five and second equation बन रही है four x plus three y is equal twenty, ठीक है। ये हो गई फर्स्ट इक्वेशन और ये हो गई सेकंड इक्वेशन। अब आपने इन दोनों में डिफरेंस ये देखना है कि जो इनके एक्स के कोफिशिएंट और वाई के कोफिशिएंट, आपने किसी एक वेरिएबल के कोफिशिएंट को सेम करना है और सेम करने के बाद उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट जो भी काम हो रहा होगा elimination के हिसाब से। ये 2 है और ये 4 है, यानी कि कोई ये दोनों सेम नहीं है कोफिशिएंट। और अगर y की बात करें, अगर आप y को एलिमिनेट करना चाह रहे हैं तो ये 5 है और ये 3 है। अब जैसे कि 4 है, 4 2 के मल्टीपल में आता है, यानी कि 2 के मल्टीपल में 4 आता है, तो आप तो इसको भी 4 बना सकते हो, ठीक है। अगर आप x को एलिमिनेट करना चाह रहे हो तो x को एलिमिनेट करना ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि इसमें आपको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इसको आपको 5 से फुल फुल के साथ करना पड़ेगा। इसमें आप सिंपली एक इक्वेशन को लोगे और उसको ही आप चेंज कर दोगे सेकंड इक्वेशन के साथ। अब आपने सिंपली क्या लिखना है, मल्टीप्लाई वन इक्वेशन बाय 2, और ये हम मल्टीप्लिकेशन इसलिए कर रहे हैं ताकि जो x का कोफिशिएंट है वो क्या बन जाए 4, जो कि दूसरे जैसा हो जाए, ठीक है, ताकि हम इसे इजीली एलिमिनेट कर लें। अब आपने मल्टीप्लिकेशन सिर्फ आपने एक कोफिशिएंट के साथ नहीं करना, आपने सब इक्वेशन के साथ कर देना। जैसे 2 ब्रैकेट में लिखा, ब्रैकेट के बाहर 2 और अंदर जो है वो सारी इक्वेशन जिसको हमने मल्टीप्लाई करना है वो लिख देनी है, ठीक है। आप बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते कि आप एक ही कोफिशिएंट को पकड़ें और उसको मल्टीप्लाई कर दें और उसको जो है वो सॉल्व कर दें, ऐसे बिल्कुल भी नहीं होगा। आपने सारी वैल्यू के साथ मल्टीप्लिकेशन का साइन अप्लाई करना है। 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 से फोर एक्स आ जाएगा, प्लस 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से टू फाइव ज़ा टेन वाई, एंड 2 को जब मैं 24 से मल्टीप्लाई करूंगी तो टू फोर ज़ा एट एंड टू टू ज़ा फोर। तो फोर ये अब आपके पास, आप इसको नेम दे रहे हैं थर्ड इक्वेशन का, ठीक है। हमने फर्स्ट से बनाया किसको, थर्ड इक्वेशन को। अब आपके पास दो इक्वेशन है, एक आपने टू ले लेनी है और एक आपने थ्री ले लेनी है। अब आप टू का और थ्री का जो एक्स का कोफिशिएंट है ना वो देखें सेम। अब हमने सेकंड और थर्ड को क्या कर, कर देना है, माइनस कर देना है, ताकि हमारे पास जो है एक्स एलिमिनेट हो जाए। तो आप सिंपली यहाँ पे क्या लिखोगे, सब्ट्रैक्ट टू फ्रॉम थ्री, यानी कि टू को आपने माइनस कर देना है किसमें से, थर्ड में से। तो आपने थर्ड को जो है वो ऊपर रखना है, four x plus ten y is equal forty eight, क्योंकि हमने दूसरे को माइनस करना है तीसरे में से, तो दूसरे को हम लिखेंगे नीचे। और सिक्स क्लास में हमने ये पढ़ा था कि जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये जो हमारे पास इक्वेशंस होती हैं, लीनियर इक्वेशंस होती हैं या algebraic फॉर्म में इक्वेशन होती हैं, उनको जब हम सब्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं, नीचे वाले के साइन अपोजिट कर देते हैं जिसको माइनस करना होता है। तो हमने माइनस करना है सेकंड वाली को, तो सेकंड वाली मैंने नीचे लिख लिया और उसके अब साइन भी चेंज कर देंगे। यहाँ पे प्लस है तो ये क्या चेंज हो जाएगा किसमें, माइनस में। ये भी प्लस है तो माइनस में चेंज हो गया, ट्वेंटी भी यहाँ पे प्लस है तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस में चेंज। अब ये देखें यहाँ पे कोई भी साइन नहीं तो प्लस का साइन एग्जिस्ट कर रहा है, और आपने यूज़ भी कौन से करने हैं, जो न्यू आप साइन लेके आए हैं, ठीक है। प्लस माइनस माइनस ये एलिमिनेट हो गया। अब इनको देख लेते हैं, प्लस माइनस माइनस टेन में से थ्री निकाला तो सेवन वाई, और साइन जो है वो बड़ी वैल्यू का प्लस का आएगा। यहाँ पे अब कोई साइन नहीं तो प्लस का साइन एग्जिस्ट कर रहा है, plus minus minus forty eight में से जब मैं ट्वेंटी को माइनस करूँगी तो हमारे पास आएगा एट में से ज़ीरो निकाला एट, फोर में से टू निकाला तो टू। वाई चाहिए, यानी कि एक वेरिएबल की वैल्यू हमें नज़र आ रही है कि ये आ सकती है। अब सेवन यहाँ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है और इक्वालिटी की दूसरी साइड पे जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। सेवन वन ज़ा सेवन एंड सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। तो अब वाई की जो वैल्यू आई है वो हमारे पास आ गई फोर। अब हमारे पास एक वैल्यू आ गई है, तो अब आप क्या करोगे, सिंपली ये जो हमारे पास एक वैल्यू आई है वेरिएबल की, आप वो किसी एक इक्वेशन में पुट करो, ठीक है, और उसमें पुट करके आंसर ले आओ एक्स का। तो आप सिंपली क्या लिखोगे, put y is equal four in first equation या फर्स्ट इक्वेशन या सेकेंड इक्वेशन, ये आप पे डिपेंड कर रहा है, आप कोई भी वैल्यू चूज कर सकते हो। Two x plus five y is equal twenty four. अब जहां आपको वाई नज़र आ रहा है आपने क्या करना है, उसकी जगह फोर पुट कर देना है। तो साइन कोई भी नहीं है लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का साइन एग्जिस्ट कर रहा होता है, तो मैं यहाँ पे ब्रैकेट का अप्लाई कर दूंगी, ब्रैकेट और मल्टीप्लिकेशन एक ही बात है। वाई की जगह मैं क्या पुट करूँगी, four, two x five four ज़ा ट्वेंटी इज इक्वल ट्वेंटी फोर। अब हमें टू एक्स यानी कि एक्स की वैल्यू चाहिए, तो सबसे पहले आप एडिशन यानी कि सब्ट्रैक्शन और एडिशन की वैल्यू को देखोगे। तो आपने ट्वेंटी को ट्रांसफर करना है तो आप थोड़ी देर के लिए इसे इग्नोर कर दोगे, बाकी जो वैल्यू नजर आ रही है ना आपको टू एक्स, इसको इग्नोर किया इक्वल ट्वेंटी फोर, आपने सारी वो वैल्यू लिख दी। अब जब हम ट्वेंटी, ट्वेंटी को ट्रांसफर करेंगे इक्वालिटी की दूसरी साइड पे, तो इसका साइन जो है वो क्या हो जाएगा, चेंज। ये प्लस था, इक्वालिटी की दूसरी साइड पे जाके क्या हो गया, माइनस।
अब हम इनको 24 में से 20 को माइनस करेंगे तो 4 आ जाएगा। अब हमें चाहिए एक्स की वैल्यू, तो अब 2 और एक्स के दरमियान में बेसिकली साइन कोई नहीं है, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का साइन एग्जिस्ट कर रहा होता है। 2 यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, इक्वालिटी की दूसरी साइड पे जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, और एक्स की वैल्यू जो है वो हमारे पास क्या आ गई, 2, और दोनों हमने इसकी वैल्यूज़ निकाल ली।